देखें register 2 के बारे में, register 2 जो है कैसे बन के आता है, क्या इसमें दर्ज रहता है और register 2 का सुधार कैसे होता है, कैसे काम होता है register 2 से, आज जो है आपको ये समझना बेहद ज़रूरी है। और बहुत लोगों का ऐसा सवाल आया कि उनका प्रॉब्लम ये register 2 में ही है, है ना। तो आज सबसे पहले जो समझने का प्रयास करेंगे कि ये register 2 जो है वो कैसे बनकर आता है और इसका सुधार का प्रक्रिया क्या है, आपको क्या-क्या स्टेप करना चाहिए, ठीक है, और इसका क्या प्रोसेस होता है वो देखिए। देखिए ये जो ज़मीन का इंफॉर्मेशन है, जैसे अभी क्या होता है वर्तमान में, मतलब जिला के अंदर बहुत सारे अंचल कार्यालय होते हैं और हर अंचल में जो अधिकारी बैठते हैं वो यानी सीओ हैं, ठीक है, सर्कल ऑफिसर हैं। तो ये अधिकारी बैठते हैं जिनको जमीन से संबंधित जो भी विभाग होता है उनको वो सर्कल ऑफिसर जो उस जमीन संबंधित का जितना भी विभाग होता है वो देखने का काम करते हैं, ठीक है। तो उस अंचल के, अब देखिए जिला में क्या होता है ना, जिला में आपका जिस जिला से आप बिलोंग करते हैं उसमें बहुत सारे अंचल हो सकते हैं, ठीक है। अब जिला अधिकारी जब बोलेंगे तो जिला अधिकारी मतलब जिला के लेवल के जो भी अधिकारी हैं, ठीक है, जिला अधिकारी मतलब जो भी जो वहां पे, लेकिन जिला में जो जमीन से संबंधित जो विभाग देखते हैं वो एडीएम है, ठीक है। अब एडीएम के द्वारा जो मतलब वहां पे एडीएम के द्वारा मतलब वही लिख के तो नहीं, लेकिन मतलब आप समझ सकते हैं उनके अंडर में ये कार्य को तैयार किया गया register 2 को और भेजा गया सभी अंचल में, है ना। अब देखें यहां से भेजा गया, क्या भेजा गया, वो रजिस्टर में क्या लिख के भेजा गया, तो इसमें जो लिख के भेजा गया ना, तो जो जमींदार है, जिसके पास जमीन है, है ना, जिसके के पास जमीन है, खेती युक्त, रहने युक्त या अन्य टाइप की कोई भी प्रॉपर्टी है, उसका खतियान भी है। खतियान जो था वो पहले आपको पता होना चाहिए कि एक 1908, 1905 या उसके बाद वाला जो भी ईयर में है, या अंग्रेज के द्वारा जो खतियान बनाया गया, उसके बाद राज्य सरकार ने सर्वे कराकर खतियान बनाया। उस खतियान में जो भी इंफॉर्मेशन है, जानकारी है, मौजूद है, वो सारा जानकारी कि आखिर अभी 1908 में क्या था उससे कोई लेना देना नहीं है। आगे का जो राज्य सरकार के द्वारा बनाया गया, मान लेते हैं 1970 में बनाया गया या 1960 में बनाया गया, 1975 में जो आपके ईयर में, आपके एरिया में जब वो बन के तैयार हुआ होगा, तो वो जो खतियान बनाया गया उसमें जो भी बात लिखा हुआ है, उसमें जो भी आपके जमीन से संबंधित जो भी इंफॉर्मेशन लिखा हुआ है, वो एडीएम के द्वारा मतलब उस सारे जो है खतियान, खतियान को तो नहीं भेजा जाएगा, तो उसका एक रजिस्टर बना दिया गया जिसका नाम हो गया register 2, और वो सभी एडीएम के द्वारा मतलब जिला अधिकारी के द्वारा सभी अंचल को भेज दिया गया।
अब अंचल को भेजने जो है भेजना क्यों जरूरी था, उस भेजने से क्या फायदा होगा, ये भी बात भी समझना बेहद जरूरी है। ठीक है, तो पहले आप समझ लें कि ये जो है जिला अधिकारी के द्वारा आप जितने लोग हैं उस अंचल में जितने भी लोग होंगे, उस अंचल में जितने भी आपका समझ सकते हैं ग्राम है जिसको मौजा बोलते हैं, उस सब का जो होगा मतलब एक तरह से रिकॉर्ड बना के register 2 का नाम देकर इसको जो है भेज दिया गया। उसमें सारा बात जो है लिखकर वो भेज दिया गया। ठीक है, इसको भेजने के बाद वो सारा एक इंफॉर्मेशन हो गया। अब ये इंफॉर्मेशन अंडर हो गया किसके, वो हो गए यहाँ पे जो आपके वहां पे सर्कल ऑफिसर हैं, ठीक है, उनके अंडर वाली सारा अंडर में ये सारा इंफॉर्मेशन हो गया। अब जो बात है उनके अंडर वाली है ना। अब ये जो आया इंफॉर्मेशन वो जिला अधिकारी के पास से, इनको क्या करना है, अब इनके पास जैसे आप कोई प्रॉपर्टी खरीद लिए, किसी से खरीदे जिससे भी रजिस्ट्री कराए, रजिस्ट्री कराने के बाद जो है आपको जो डीड दिया गया आप उसको ऑनलाइन करते हैं अभी वर्तमान वर्तमान में, है ना, या आपको जो है ऑटो ऑनलाइन होता है। तो जो भी प्रक्रिया होता है ऑनलाइन होने के बाद उस पोर्टल में जो आप उसका जो सिस्टम है वो है वो यानी वो सीओ को एक बार जरूर दिखता है। उससे पहले जो बेसिक अधिकारी हैं उनका भी काम होता है, मतलब जैसे सीआई हैं, कर्मचारी हैं, उनका भी काम होता है कि उसको वो वेरीफाई कर दें। उसके बाद एक वेरिफिकेशन होता है, मतलब फर्स्ट वेरिफिकेशन सीआई, फिर कर्मचारी, फिर सीओ का होता है। ठीक है, मतलब आप समझ लें कि मेन वेरिफिकेशन यानी पटवारी आप लोग जिसको बोलते हैं, एक पटवारी का हो गया, उसके बाद जो अधिकारी हैं आपके ब्लॉक स्तर के उनका वेरिफिकेशन होता है, उसके बाद ही आगे कुछ हो सकता है। ठीक है, तो इनके द्वारा ये इनके द्वारा ये वेरीफाई जो किया जाएगा, तो जो यहाँ पे आपका डीड रजिस्ट्री किया गया उसमें जो भी खाता खेसरा रकबा है, ठीक है, तो उसमें ये देखा जाएगा कि जो register 2 है उसका उससे इसका संबंध है या नहीं है, ये जितना जमीन बेचा गया उस डीड में वो register 2 में अवेलेबल है कि नहीं है। बहुत बार ऐसा केस देखने को मिला है, और आप हो सकता है कि आपके साथ भी हुआ होगा कि आपका जो खतियान है जो आपके पास है, उस खतियान में मान लेते हैं कि आपका जो प्रॉपर्टी है उसका साइज बड़ा है, मान लेते हैं उसमें आपका 40 डिसमिल है। अब हम डिसमिल में जमीन को बता रहे हैं, आप उसको कट्ठे में, गज में या अन्य जो भी आपका मेजरमेंट होगा उसमें उसको आप कन्वर्ट कर सकते हैं। तो 40 डिसमिल अगर वो मान लेते हैं प्रॉपर्टी है, 40 डिसमिल प्रॉपर्टी को, ठीक है, अगर ये खतियान में दर्ज है और अगर ये मिस्टेक हो सकता है कि ये 4 जो है वहां से बीस टू बन के चला आया है, कोई बड़ी बात नहीं है, या 4 जो है वो 1 बन के चला आया, बहुत बार ऐसा होता है, तो वो 10 हो गया, मतलब 10 डिसमिल यहाँ रजिस्टर में आ गया। अब बेचने वाला ने इसको डीड पे 40 डिसमिल खतियान के अकॉर्डिंग तो डीड में बेच दिया। लेकिन जब ये डीड लेके सीओ के पास पहुंचा तो सीओ ने register 2 में जब बेचने वाला व्यक्ति का register 2 देखा तो उसमें देखा कि उसका जो जमीन है register 2 में वो सिर्फ 10 डिसमिल है, जबकि बेच दिया है वो 40 डिसमिल। लेकिन वो तो सही बेचा, इसलिए कि उसका जो है वो खतियान में जमीन अवेलेबल था तो वो उतना बेचा, लेकिन उसका जो register 2 में आया वो गलती से बाय मिस्टेक जो है वो यहाँ पे 10 डिसमिल ही बन के आया, ठीक है। इसलिए इस व्यक्ति जो खरीदार है उसका दाखिल खारिज नहीं होगा, है ना, इसलिए कि वहां पे जमीन कम है। इस बात की अब लड़ाई होगी कि आप जमीन आपका वहां पे शो ही नहीं कर रहा, आपका जमीन का इंफॉर्मेशन वहां पे अवेलेबल ही नहीं है। तो इस जो है इस प्रक्रिया में जो है जो जमीन का मालिक है, जिन्होंने जमीन बेचा, माने इस व्यक्ति को जिन्होंने जमीन, जिन्होंने जमीन बेचा, वो जिला अधिकारी यानी एडीएम के पास इस बात का आवेदन करेंगे, ठीक है, यानी फाइल करेंगे वहां पे कि आपके पास जो खतियान है उसमें ये जमीन का जो प्रॉपर्टी है वो इतना है, जबकि आपका जो register 2 बनकर आया है आपके कार्यालय में उसमें आपका जमीन को कम कर दिया गया है, कृपया इसका सुधार करें। जब एडीएम के पास से सुधार का आदेश हो जाएगा तब फिर आपका register 2 में सुधार कर दिया जाएगा। ऐसे आप सोचेंगे कि आपका यहाँ पे आपका सुधार अब सीओ साहब जो है उस प्रक्रिया को आगे बढ़ाएंगे, बात करेंगे, ठीक है, तो ऐसा वहाँ पे कुछ भी नहीं करने वाले हैं। वो आपका काम है। इनका काम ये है कि जो उनको register 2 ऊपर के द्वारा बनाकर भेजा गया उसमें मिलान कर लेना, अगर उसमें सब कुछ सही पाया गया तो फिर आगे उसको फॉरवर्ड कर देना, है ना, मतलब उसको दाखिल खारिज कर, जो है वो कर देना और फिर उसका नाम रजिस्टर में दर्ज कर लेना। ये प्रक्रिया को Follow किया जाता है। लेकिन अगर मान लेते हैं इसमें किसी भी तरह की त्रुटि है, है आपका register 2 सही से बन के नहीं आया है लेकिन आपका खतियान प्रॉपर है, हाँ खतियान अगर बन के नहीं आया है तो इसको बहुत बार बताए हुए हैं, अगर आपका ऐसा समस्या है तो आप हमें comment कर सकते हैं, आगे हम इस पे जो है डिटेल से फिर बताने का प्रयास करें। तो जो करना है यानी यहाँ पे जिनके नाम से खतियान है वो खतियान अगर आपका register 2 में सारा इंफॉर्मेशन खतियान के अकॉर्डिंग नहीं बन के आया तो आप उसके लिए जिला अधिकारी के पास यानी एडीएम के पास अपने जिला में जाएंगे। आप किसी वकील को रख लें अगर आपको उतना जानकारी नहीं है तो, इसलिए कि वो प्रॉपर तरीके से उस बात को हैंडल कर लेंगे, ठीक है। आप उतने अच्छे से नहीं कर पाएंगे जितने अच्छे से कोई वकील कर लेंगे और आपका काम जो है वो जल्द हो जाएगा। तो ये आप कर सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो अगर मान लेते हैं अगर आपका ऐसा समस्या है कि आप, आप जमीन खरीदे हैं और आपका जो डीड में जमीन जो लिखा गया वो वहां पे जो है आपका दाखिल खारिज को ही रिजेक्ट कर दिया जाएगा, इसलिए किया जाएगा कि आपका register 2 में वो जा, कि आपका register 2 में वो जमीन या तो दर्ज नहीं है या register 2 में जमीन कम है, ज्यादा होगा तब तो दाखिल खारिज हो ही जाएगा, अब वो गलत तरीके से ज्यादा हो या जैसे भी हो, लेकिन अगर वहां पे ज्यादा यहाँ पे जमीन चढ़ा हुआ होगा तो दाखिल खारिज होना ही है। लेकिन अगर कम हो, अगर इसमें वो चढ़ के ही नहीं आया लेकिन जमीन का बिक्री कर दिया गया इसलिए जमीन खतियान में दर्ज था, जमीन का सारा, लेकिन जमीन register 2 में नहीं था। तो अगर ऐसा नहीं है, वहां से चढ़ के नहीं आया है, तो आपका अगर खतियान में दर्ज है तो आप उसका सुधार करवा सकते हैं और आपका जो भी सुधार का प्रक्रिया होगा वो जिला अधिकारी के पास होगा। तो आप देखें ये चैन कैसे चलता है, यानी ये चैन में ऐसा नहीं होता है कि आपका कुछ भी दिक्कत है, अब यहाँ पे जो सीओ के पास आप आए तो सीओ जो है डीएम के पास बात करेंगे कि हाँ वहाँ पे क्या चल रहा है, वहाँ से कैसे, बिल्कुल ऐसा नहीं है, बिल्कुल ऐसा कोई भी नियम नहीं है। जो भी करना है आपको करना है, बस इनको वही करना है कि उनको जो register 2 बना के वहां से भेजा गया, अब उसमें गलत भेजा गया, जैसे भी भेजा गया, मिलान करना है। अगर मौजूद पाया गया तो फिर जो है इनको यहाँ पे जो है आगे का प्रक्रिया करना है, अगर मौजूद नहीं पाया गया तो उसको रिजेक्ट कर देना है। बस यही प्रक्रिया यहाँ पे जो है जो अंचल अधिकारी हैं उनको Follow करना है, ठीक है। तो आशा करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक जरूर कर दें, चैनल को पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक।